हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे क्लास 11, क्लास 11 की हमारी 5.2 तक कंप्लेट हो चुकिया, आज हम पढ़ेंगे 5.3, एक्सरसाइज 5.3 में क्या है, देखते हैं, solve the equation, आपको एक equation दिवी, उसको solve करेंगे, solve करने का मिनिंग क्या है, कि x की value फाइंड करेंगे, फिर हमारे पास क्या आता है, कि x की value हम कैसे find करेंगे, जिससे हम root निकालते थे, ऐसे ही find करेंगे, बट वो तो हमारे पास कहां, 8th और 9th क्लास में आता था, अब हम पढ़ेंगे कि कोई भी, अगर हमारे पास से, ऐसी equation दिवी है, जिसके हम complete root find नहीं कर सकते हैं, उसको हम कैसे solve करते हैं, देखो, क्या है x square plus 3 is equal to 0, equation x square plus 3 is equal to 0, on comparing, compare करेंगे, किससे, एक quadratic polynomial से, ax square plus bx plus c is equal to 0, by compare, a की value क्या है, 1, b की value क्या है, x का coefficient नहीं है, तो क्या हो जाएगे, 0, और c क value क्या है, 3, सभी की value not की, फिर हमने 10th class में, discriminant method पढ़ा था, उसी का use करेंगे, और कुछ भी हमारे लिए extra नहीं है, discriminant method में, d यह हमारे पास क्या होता है, b square minus 4ac, b यह हमारे पास क्या है, 0, 0 का square minus 4, a की value 1, और c की value 3, 0 minus 4, 3 जा 12, तो क्या आजेगा, minus 12, लेकिन जब हम 10th class म minus 4ac, अगर हमारे पास, b square minus 4ac है, वो हमारे पास क्या आज़ता है, कि less than 0 आज़ता है, कि 0 से छोटा आज़ता है, अगर हमारे पास, it means यह हमारे पास 0 से छोटा आजएगा, अगर 0 से छोटा आज़ता है, यह आपके पास, तो हम क्या बोलते थे, कि minus में आएगा, और minus में आ वे खतम करते थे बट अब हम यहां इसको quadratic polynomial है इसके root find करेंगे किसमे complex number में कैसे करेंगे देखते हैं अब यहां पे क्या आया minus 12 आ गया discriminant method था जो उसमें apply कर देंगे quadratic formula क्या होता है minus b plus minus root b square minus 4a से उसको मैंने क्या लिख दिया d by 2a minus b की value क्या है 0 plus minus root d की value क्या है minus 12 और 2a की value 1 अब हमारे पास जब introduction किया था और 1 दोनों में हमने चीज पड़ी थी कि iota की value हमारे पास क्या होती है root minus 1 यह हमारे पास value होती है iota की तो यहां minus 12 है यहां से अगर मैं इस 12 को ऐसे लिखूं की root के अंदर लिख लिया मैंने 12 minus 1 तो अलग अलग कर देंगे root 12 का root multiply minus 1 का root ऐसे लिख सकते है root 12 और इसको हम क्या लिख सकते है iota तो इसको मैं क्या लिख दूंगे 12 iota यह हमारे पास करना है बस हमें change minus 12 को हमने क्या लिख दिया plus minus आगे 0 कोई फर्ग नहीं पड़ेगा plus minus लगा दिया और root 12 और भार minus की जग हमने क्या बना दिया iota by 2 अब 12 को break कर देंगे 4 into 3 में और 4 किसका square होता है 2 का तो क्या कर देंग plus minus 2 root 3 iota by 2 2 से 2 cancel हो जाएगा क्या आएगा plus minus root 3 iota next है question number second solve the equation 2x square plus x plus 1 is equal to 0 on comparing ax square plus bx plus c is equal to 0 a is equal to क्या आएगा 2 b is equal to 1 and c is equal to 1 d is equal to क्या आजाएगा मार पास b square minus 4ac यह मार पास formula discriminant method का b की value क्या है 1 का square minus 4 a की value 2 और c की value 1 1 minus 4 2 जा 8 1 minus 8 क्या आया minus 7 अब minus 7 है तो इसको हम solution निकालेंगा x is equal to minus b plus minus root d by 2 a अब b की value मार पास क्या है 1 तो क्या लिखेंगे minus 1 plus minus d की value क्या है root minus 7 by 2 और a की value 2 minus 1 as it is रहेगा plus minus है अब यह minus इस minus की जगे हम जैसे उपर की आता है इसा ही इस minus की जगे क्या लिखेंगे iota और यह क्या हो जाएगा positive तो minus 1 plus minus root 7 और बार क्या लिखेंगे iota divided by 2 तो जा 4 यह हमारे पास equation आजएगे solution question number 3 solve that equation x square plus 3x plus 9 is equal to 0 on comparing a is equal to 1 b is equal to 3 आजएगा और c is equal to 9 हमारे पास 3 की value आगे d is equal to क्या करेंगे b square minus 4ac b square minus 4ac करेंगे तो b क्या है 3 का square minus 4 a की value 1 और c की value 9 3 का square 9 minus 4 9 जा 36 9 minus 36 क्या आएगा minus 27 x is equal to minus b plus minus root d by 2a minus b b की value क्या है 3 minus 3 plus minus root minus 27 by 2 और a की value 1 minus 3 plus minus 27 को हमने break किर दिया 9 multiply 3 में और minus की जगे हमने क्या लिख दिया iota अब भी 9 को अगर हम भार लिक आएगे क्या आएगा 3 आजेगा तो यहां आएगा minus 3 plus minus 3 root 3 iota by 2 next है हमारा पास question number 4 question number 4 क्या दे रखा है solve the equation minus x square plus x minus 2 is equal to 0 on comparing the equation इस equation को हम compare करेंगे ax square plus bx plus c is equal to 0 a की value क्या है minus 1 b की value 1 और c की value minus 2 d is equal to क्या हैगा b square minus 4 a c b हमारे पास क्या है 1 1 का square minus 4 और a की value क्या है minus 1 और c की value minus 2 1 minus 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 plus फिर से minus minus हो जागा क्योंकि 3 times आ गया minus तो क्या आएगा minus 4 2 जा 8 1 minus 8 क्या आएगा आपके पास minus 7 अब हमें value निकालेंगे की root क्या हैंगे हमारे पास x is equal to minus b plus minus root d by 2 a minus b की value क्या है 1 plus minus root और d की value minus 7 by 2 और a की value minus 1 minus 1 plus minus minus 7 है minus को अटाएंगे क्या लिखेंगे आपके लिखेंगे root 7 आपके लिखेंगे रूट से 1 आपके लिखेंगे रूट से 1 आपके लिखेंगे divided by 2 बन जा 2 minus का 2 आ जाएगा next question number 5 solve the equation x square plus 3x plus 5 is equal to 0 on comparing ax square plus bx plus c is equal to 0 compare करेंगे हम सबको a is equal to क्या हैगा 1 b is equal to 3 and c is equal to 5 d is equal to क्या हैगा b square minus 4ac b हमारे पास क्या है 3 3 का square minus 4 a की value 1 और c की value 5 3 का square 9 minus 5 और 20 9 minus 20 क्या हैगा minus 11 x is equal to minus b plus minus root d by 2a minus b की value हमारे पास क्या है 3 minus 3 plus minus root d की value minus 11 by 2 multiply 1 minus 3 plus minus अब यह minus है minus को उटा के क्या लिखेंगे आइटा और अंदर क्या रहेगा root 11 divided by 2 next है question number 6 solve the equation x square minus x plus 2 is equal to 0 x square minus x plus 2 is equal to 0 on comparing compare करेंगे ax square plus bx plus c is equal to 0 के लिए a की value क्या आजाएगी 1, b की value minus 1 और c की value 2 फिर हम क्या निकालेंगे d, d का हमारे पास क्या है method b square minus 4 a c b हमारे पास क्या है minus 1 minus 1 का square minus 4 a की value क्या है 1 और c की value 2 minus 1 का square क्या आएगा 1 और minus as it is 4 2 जा 8 1 minus 8 क्या आजाएगा minus 7 अब x हमारे पास क्या आएगा minus b plus minus root d by 2 a minus b की value क्या है minus 1 plus minus और d की value क्या है minus 7 by 2 into 1 minus minus plus का 1 हो जाएगा और plus minus अब minus की जगे हम क्या लिखेंगे i उता अंदर क्या रहेगा root 7 divided by 2 बन जा 2 यह हमारे पास क्या आजाएगे इसके roots next है question number 7 solve the equation root 2 x square plus x plus root 2 is equal to 0 आपको equation दी हुई है compare करेंगे on comparing a x square plus b x plus c is equal to 0 a की value क्या आजाएगे root 2 b की value 1 और c की value root 2 अब d यह हमारे पास क्या होता है discriminant b square minus 4ac b यह हमारे पास क्या है 1 1 का square minus 4 a की value root 2 और c की value root 2 1 minus 4 और root 2 root 2 कितना आजेगा 2 4 2 जा 8 1 minus 8 क्या आजेगा minus 7 x is equal to minus b plus minus root d divided by 2a b की value क्या है 1 तो क्या आजेगा minus 1 plus minus d की value क्या निकाली है minus 7 divided by 2 और a की value root 2 minus 1 plus minus अब जो minus है उसकी जगे हम क्या लिखेंगे आयोटा लिखेंगे और as it is क्या रहेगा 7 minus 1 plus minus root 7 आयोटा by 2 root 2 next है question number 8 solve the equation root 3 x square minus root 2 x plus 3 root 3 is equal to 0 आपको equation दी हुई है on comparing compare करेंगे इसको a की value क्या आएगी root 3 b की value minus root 2 और c की value 3 root 3 फिर हम निकालेंगे discriminant method से d d क्या आता है b square minus 4ac b अमारे पास क्या है minus root 2 minus root 2 का square minus 4 और a की value root 3 c की value 3 root 3 minus का square कर देंगे plus हो जेगा root 2 का square क्या आजेगा 2 minus अब देखो 4 as that is रहेगा 3 as that is 4 multiply 3 root 3 root 3 कितना हो जेगा 3 तो क्या आजेगा 2 minus 4 3 जा 12 12 3 जा 36 2 minus 36 और 2 minus 36 क्या आजेगा minus 34 x is equal to minus b plus minus root 2 by 2 a minus b की value क्या है minus root 2 plus minus d की value minus 34 divided by 2 into root 3 अब minus minus क्या हो जेगा plus a root 2 plus minus minus की जेगा यह क्या लिखेंगे iota root 34 iota divided by 2 root 3 next है question number 9 solve the equation x के और plus x plus 1 by root 2 is equal to 0 आपको equation दी हुई है अब इस equation में अगर हम simply solve करेंगे तो हमारे पास यह क्या है fraction सबसे पहले किसको खुतम करेंगे हम fraction को तो क्या करेंगे इसका LC हम ले लेंगे root 2 root 2 की और इसके multiply root 2 x के root 2 की और x की plus root 2 x plus a 1 is equal to 0 अब LC हम को उदर लेके गए 0 हो जाएगा क्या आजेगा root 2 x के plus root 2 x plus 1 is equal to 0 on comparing ax के plus bx plus c is equal to 0 a की value क्या आजेगी root 2 b की value क्या आजेगी root 2 और c की value 1 d निकाल लेंगे d is equal to b square minus 4ac is equal to b की value हमारे पास क्या root 2 का square minus 4 और a की value root 2 और c की value 1 root 2 का square से root cancel हो जेगा क्या आएगा 2 minus a 4 root 2 अब बड़ा कौन है 4 root 2 बड़ा है और यह हमारे पास चुटा है क्योंकि यह तो 4 है और उसकी root 2 से multiply और यह totally कितना है 2 है हमारे पास देखो x is equal to निकाल लेंगे x is equal to लिखेंगे हम x minus b plus minus है root d अब minus b की value क्या है root 2 plus minus d हमारे पास क्या है 2 minus 4 root 2 by 2 multiply root 2 अब दोनों में देखो यह z is plus minus दोनों में common क्या आ जाएगा यह 2 है यह 4 है दोनों में common क्या है 2 अंदर क्या बचेगा 1 minus 2 root 2 और divided by 2 root 2 अब यहां से अगर हम 2 को common लेंगे तो क्या आएगा root 2 भारा जाएगा अंदर क्या बचेगा अंदर जो है आपके पास यह कम है यह ज्यादा है तो इसमें से अगर हम यह minus करेंगे तो कैसा आएगा minus आएगा इसलिए हम क्या करेंगे इनक assign change करके साथ में क्या लगा देंगे आयोटा इसको हम क्या लिख देंगे 2 root 2 minus 1 और बार क्या लगाया आयोटा divided by 2 root 2 दोनों में common क्या है root 2 अंदर क्या बजेगा minus 1 plus minus 2 root 2 minus 1 आयोटा divided by 2 root 2 root 2 से root 2 cancel हो जेगा x is equal to minus 1 plus minus root of 2 root 2 minus 1 आयोटा divided by 2 important question है आपके पास 9th next है 10th solve the equation x square plus x by root 2 plus 1 is equal to 0 सबसे पहले LCM लेंगे x square by 1 plus x by root 2 plus 1 is equal to 0 root 2 LCM आजेगा root 2 और x square के multiply root 2 x square ये cancel हो जेगा x plus root 2 is equal to 0 अभी 0 की दर लेके जाएंगे खतम हो जेगा LCM को root 2 x square plus x plus root 2 is equal to 0 by comparing compare करेंगे a की value क्या आजाएगी root 2 b की value 1 और c की value root 2 आएगी फिर हम क्या निकालेंगे d, d क्या होता है b square minus 4ac d ये मारे पास है b ये मारे पास क्या था minus, sorry, plus a 1 और 1 का square minus 4 a की value root 2 root 2 और c की value root 2 1 minus 4 root 2 root 2 कितना आजेगा 2, 4, 2 जा 8, 1 minus 8 is equal to minus 7 आजेगा x is equal to minus b plus minus root 2 by 2a minus 1 plus minus d की value क्या है root minus 7 by 2 root 2 अब minus को खतम करेंगे क्या लगाएंगे iota तो क्या लिखेंगे minus 1 plus minus root 7 iota divided by 2 root 2 ये थी हमारी exercise 5.3 लिए थी है टेंक लिए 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